तो आपको पता होने चीए क्लास 10 के English Board Examination में 12 Marks की Grammar आने वाली आपकी 12 Marks की Grammar portion आने वाला है और बचे हुए जो 18 नमबर होंगे वो आपके writing portion से होंगे यानि की letter, article और short story writing चले बहुत बड़े अधर अब हमाँ बात कर लेते हैं top 3 topics की जो हमारे आने ही आने हैं तो बच्चो gap filling आएगा चार Marks का आपका then after that editing omission भी चार नमबर का आएगा और jumbal words भी हमारा चार नमबर का आएगा तो इस तरीके से चार आठ बारा इन तीनों ही topic की मैं video डाल चुका हूं चाहे तो आप channel पर ढूंड लीजेगा या फिर मैं post कर दूंगा channel पर video share कर दूंगा आप लोग महां से वो videos watch कर सकते हो इसने revise करने की जरूरत है ताकि हमारा grammar portion बहुत बढ़िया जाए उसके लिए आपको गिने चोले तीन चार topics को revise करने की जरूरत है पहला है articles a and the चीके ना ये तीनों कहां use होते हैं किसके साथ use होते हैं and after that prepositions, prepositions of place, prepositions of direction, prepositions of time ये तीनों आपको topic cover up करने है सब topics prepositions topic के और आपको try करना है कि tenses दुबारा पढ़ जाए, tenses की table पढ़ जाओ कहीं से भी बिल जाएगी, debt से भी बिल सकती है, तो prepositions की table आप पढ़ जाओ आपके लिए बहुत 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 जाला beneficial रहेगे, तो ये हमारा grammar का topic है, हलाकि मैं हर topic पर video बना चुका हूँ, मैं video share भी क बता रहा हूँ, जस्त में आपको revise करा रहा हूँ और आपको बता रहा हूँ कि आपका किस तरीके से board exam pattern में ये चीज़े आएगी, और next video में हम पढ़ेंगे कि आखरी रात में ऐसी कौन-कौन सी tips फॉलो करें, जिससे की रात-रात में ही आपके 95 marks बन जाए, तो चैनल को subscribe कर आने वाले सभी subjects में, राम रूप शर्मा चैनल और वेस्टिस्टिक एडमी आपका बहुत-बहुत-बहुत-बहुत help करने वाले हैं, so till then take care and bye-bye